Hello doctors, welcome to my YouTube channel apnimicroclass। तो आज इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं intrinsic resistance in citrobacter freundii। तो जो citrobacter freundii bacteria है वो कौन-कौन सी एंटीबायोटिक्स के लिए इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंट होता है, मैंने उन सभी एंटीबायोटिक्स के नेम यहाँ पर दिए हुए हैं और साथ में उनके ग्रुप्स भी मेंशन हैं। फाइन। तो सबसे पहले पेनिसिलिन ग्रुप में हम देख लेते हैं कौन-कौन सी ड्रग्स इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंट हैं। Number one is ampicillin, number two amoxicillin clavulanate and the number three is ampicillin sulbactam. Fine. Then the next group कौन सा है, सिफेलोस्पोरिन्स। तो जो हमारी इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं वो पेनिसिलिन, सिफेलोस्पोरिन्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग्स हैं। तो इन ग्रुप्स में से कुछ एंटीबायोटिक्स के लिए citrobacter freundii जो है वो इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंट हो चुका है। फाइन, मतलब वो एंटीबायोटिक्स इस पर अब वर्क नहीं करती हैं। ये जो एंटीबायोटिक्स मैंने दे रखी हैं, अब ये एंटीबायोटिक्स citrobacter freundii पे वर्क नहीं करती हैं। मतलब हम इन एंटीबायोटिक्स के साथ citrobacter freundii infection को पेशेंट में ट्रीट नहीं कर सकते। ये एंटीबायोटिक्स इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंस हैं। तो सिफेलोस्पोरिन में हमारी है फर्स्ट वन इज सेफाजोलिन, जो कि फर्स्ट जनरेशन सिफेलोस्पोरिन है। Then cephalothin, cefoxitin is a second generation cephalosporin, cefuroxime third generation cephalosporin और सेफेपाइम जो है वो फिफ्थ जनरेशन सिफेलोस्पोरिन है। तो सिफेलोस्पोरिन में फाइव ड्रग्स हमारी जो है वो इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंट है और पेनिसिलिन से थ्री। तो ये सभी एंटीबायोटिक्स citrobacter freundii के केस में इंट्रिंसिकली रेजिस्टेंट हो चुकी हैं। Fine, thank you so much.